Hello friends, welcome to PKR TECH CLASSES। मैं हूं आपका दोस्त सुरेंद्र। ठीक है, मैं हूं आपका दोस्त सुरेंद्र। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं control system सब्जेक्ट को। तो control system जानने से पहले मैं आपसे पूछूंगा कि सिस्टम क्या होता है, देन मैं आऊँगा control system में। तो सिस्टम क्या है, व्हाट इज ए सिस्टम। ठीक है, तो सिस्टम क्या है, सिस्टम वो होता है, सिस्टम पे आऊँगा, सिस्टम वो होता है जिसमें आपके डिवाइसेस, डिवाइसेस एंड कंपोनेंट्स को, डिवाइसेस एंड कंपोनेंट्स को रखा जाए या एक अरेंज्ड मैनर में रखा जाए, अरेंज्ड मैनर में या एक सिस्टमेटिक मैनर में रखा जाए, उसको बोलते हैं सिस्टम। जैसे आपने एक, एक मोटर ली, जैसे सपोज दैट आपकी बाइक है, बाइक में क्या है, सारे कंपोनेंट्स और एलिमेंट्स क्या हैं, एक सिस्टमेटिक मैनर में अरेंज्ड हैं। अरेंज में पहिया अपनी जगह अरेंज्ड है, हैंडल अपनी जगह अरेंज्ड है, यानी कि सारे एलिमेंट्स अपनी अपनी जगह अरेंज्ड हैं। तो इसको वो क्या बोलेंगे, एक सिस्टम बोलेंगे। और अब control system में आते हैं कि control system एक कैसा सिस्टम है। तो control system, control system एक ऐसा सिस्टम होता है फ्रेंड्स जिसमें सारे एलिमेंट्स एक सिस्टमेटिक ऑर्डर में अरेंज रहते हैं, प्लस, प्लस हमें एक डिजायर्ड आउटपुट देते हैं। क्या देते हैं, ये टर्म बहुत ही इम्पोर्टेंट है, डिजायर्ड आउटपुट देते हैं। ऐसे सिस्टम को हम control system कहते हैं। ये क्यों इंपॉर्टेंट है डिजायर्ड आउटपुट? डिजायर्ड आउटपुट इसलिए इंपॉर्टेंट है, डिजायर्ड आउटपुट इसलिए इंपॉर्टेंट है, सपोज दैट आपने एक बाइक बनाई या एक बाइक है, अब आपको उसको 70 की स्पीड में जाना है, बट आपके पास ऐसा बाइक चल रही है, स्पीड दे रही है, बट आपको स्पीड पता नहीं और आपको जितनी आपको डिजायर है, इच्छा है आपकी, उतने में नहीं चल पा रहे, तो वो control system नहीं है, वो control system नहीं है। हाँ, अगर आप उसकी स्पीड को कंट्रोल कर पा रहे हैं, ब्रेक लगा पा रहे हैं, देन वो एक control system है। तो क्या प्रोड्यूस करता है, एक डिजायर्ड आउटपुट प्रोड्यूस करता है। सारे एलिमेंट्स एक सिस्टमेटिक मैनर में अरेंज रहते हैं, ऐसे सिस्टम को हम control system कहते हैं। तो ये था बेसिक ऑफ control system. अब हम चलते हैं, अब हम चलते हैं बेसिक से। हमारे पास control system दो टाइप के होते हैं। कंट्रोल, control system हमारे पास कितने टाइप के होते हैं? control system टू टाइप्स के होते हैं, टू टाइप्स के होते हैं control system. एक होता है open loop control system and एक होता है क्लोज्ड लूप control system क्या होता है? Open loop and control, open loop system and close loop control system. तो इसको बोलते हैं open loop control system, O L S C S, इसको बोलते हैं closed loop control system, C L C S. Open loop control system and close loop control system. तो यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे अब ओपन लूप control system क्या है, ठीक है। तो ओपन लूप control system में आपको एक ब्लॉक डायग्राम से बताऊंगा। सपोज that ये एक सिस्टम है, ये एक ओपन लूप या एक control system है, ये एक क्या है, ये एक control system है, ये एक क्या है, ये एक control system है। यहाँ से आप इसमें इनपुट दे रहे हैं, यहाँ से आप इसमें आउटपुट ले रहे हैं। तो इसको क्या बोलेंगे, ये हो गया इनपुट और ये हो गया आउटपुट, ठीक। इसको इनपुट टर्मिनल को यहाँ से ये इनपुट दे रहे हैं और यहाँ से आप आउटपुट ले रहे हैं, ये हो गया control system. अब ये control system तो हो गया, अब ये क्या है, ये है हमारा ओपन लूप control system. क्यों है? क्योंकि देखो आउटपुट आप यहाँ पे कोई भी इनपुट देंगे, सपोज that आपने यहाँ पे रेस दी, बाइक है, ये एक बाइक है, या सपोज that कोई भी ओपन control system है, यहाँ पे आपने एक इनपुट दिया, आउटपुट आपको डायरेक्टली मिल रहा है। तो क्या है open loop open loop system में, ओपन लूप control system में, ओपन लूप control system में जो इम्पोर्टेंट बात है वो क्या है, वो ये है कि जो आपका आउटपुट होता है, आउटपुट होता है, आउटपुट जो आपका, सॉरी, जो आपका एक्शन होता है, ये अगर, ये अगर कोई भी एक्शन ले रहा होगा तो जो एक्शन होता है या जो इनपुट होता है वो इंडिपेंडेंट ऑफ आउटपुट होता है, इंडिपेंडेंट ऑफ आउटपुट होता है। किसका इंडिपेंडेंट होता है? आउटपुट का इंडिपेंडेंट होता है। यहाँ पे हमें क्या इनपुट देना है वो आउटपुट पे डिपेंड नहीं कर रहा। ऐसे सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, हम ऐसे सिस्टम को हम ओपन लूप control system बोलते हैं। या यदि इसको हम कंट्रोल एक्शन बोलें, कंट्रोल एक्शन बोलें, ये कंट्रोलिंग डिवाइस है, तो इस पे जो इनपुट देना है वो क्या आउटपुट पे डिपेंडेंट है, आउटपुट पे निर्भर है? नहीं है। तो इसको बोलेंगे हम लोग ओपन लूप control system, ठीक है। इसके एग्जाम्पल देखें, मैंने क्या बताया, open loop control system action जो इनपुट होता है independent of output, important line है। ट्रैफिक लाइट कंट्रोलर, एग्जाम्पल क्या है, ट्रैफिक लाइट कंट्रोलर।
ट्रैफिक लाइट कंट्रोलर क्यों? ट्रैफिक लाइट कंट्रोलर क्या करता है? ग्रीन लाइट देता है, रेड देता है एंड येलो देता है। वो एक निश्चित टाइम बाद देता है, उसको ये मतलब नहीं कि आउटपुट में लोग निकले या नहीं। थ्री मिनट्स के बाद वो अपना आप ग्रीन का रेड, रेड का येलो, येलो से ग्रीन होता रहता है 180 सेकेंड के बाद, ठीक है। तो जो इनपुट है, जो इनपुट है, क्या वो डिपेंडेंट है कि लोग निकले कि नहीं? वो तो अपना आउटपुट दे रहा है, ठीक है। वैसे ही क्या होता है, इलेक्ट्रिक वॉशिंग मशीन होती है, इलेक्ट्रिक वॉशिंग मशीन एक निश्चित टाइम के बाद उसमें टाइमर लगा होता है, टाइम के बाद वो क्या करती है, मशीन ऑफ हो जाती है, ठीक है। तो इसको हम लोग ओपन लूप control सिस्टम बोलते हैं। अब इसके एडवांटेज आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, क्या पूछा जा सकता है? एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज। तो एडवांटेज क्या है, एडवांटेज नोट कर लेंगे, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। एडवांटेज है कि ये क्या होता है, सिंपल, सिंपल होता है एंड इकोनॉमिकल होता है, इकोनॉमिकल होता है, ठीक है। दूसरा क्या होता है, नो स्टेबिलिटी प्रॉब्लम, स्टेबिलिटी की कोई प्रॉब्लम नहीं होती, ठीक है। ये तो हो गए एडवांटेज। डिसएडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज नोट करेंगे open loop transfer, open loop control system के इनएक्यूरेट हो सकता है, जैसे 180 सेकेंड के बाद भी अगर भीड़ रह जा रही है ट्रैफिक सिग्नल पे, ये एक चौराहा है, यहाँ पे 180 सेकेंड हो गया फिर भी यहाँ पे क्राउड है, तो ये फिर रुका रहेगा, फिर आफ्टर थ्री मिनट बाद निकलने को मिलेगा। उसको इससे कोई मतलब नहीं कि किस पे, जहाँ पे ज़्यादा क्राउड हो मैं उसको ज़्यादा देर तक निकलने दूँ, जहाँ पे कम क्राउड है उसको कम देर तक निकलने दूँ ताकि लोगों को राहत मिले। नहीं, वो 180 सेकेंड के बाद ही राहत देगा, उसको क्राउड से मतलब नहीं है, क्योंकि ये open loop control system inaccurate होगा, अनरिलाइजेबल होगा, रिलाइजेबल होगा, अनरिलाइजेबल होगा, एंड थर्ड है रियलाइजेबल होगा, एंड थर्ड है noise is more, noise is more, ठीक है। तो ये हो गया and open loop control system में एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है, ओपन लूप control सिस्टम में एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है कि यहाँ पे कोई भी फीडबैक नहीं अरेंज होता, no feedback arrangement, no feedback arrangement in open loop transfer function. Open loop transfer function में कोई भी फीडबैक अरेंज नहीं होता, क्या नहीं होता, फीडबैक अरेंज नहीं होता, ठीक है। तो ये नोट करने वाला पॉइंट था।
तो हम लोग चलते हैं, एडवांटेज डिसएडवांटेज हो गए। नेक्स्ट पेज में हम लोग आते हैं अपने क्लोज लूप control system में। किसमें? Closed loop control system. Basically थोड़ा सा इंट्रोडक्शन का पार्ट है, वीडियो बहुत ही छोटा ही रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर हम इसके क्वेश्चंस देखेंगे, question series of control system. तो जो close loop control six, close loop control system होता है उसमें क्या रहता है, उसमें क्या रहता है, सपोज that ये एक सिस्टम है या कंट्रोल एक्शन है, कंट्रोल एक्शन है, यहाँ पे ये एक सिस्टम है, ये इनपुट है एंड ये आपका आउटपुट है, ठीक है। यहाँ से आपको आउटपुट मिलेगा, ये इनपुट है। तो इसमें क्या होता है, क्लोज लूप control system में जो कंट्रोलर एक्शन है, कंट्रोल एक्शन है या जो डिवाइस है या control system है, वो किस पे डिपेंड रहता है, डिपेंडेंट ऑफ आउटपुट। उसमें क्या था, इंडिपेंडेंट था, बट इसमें क्या है, डिपेंडेंट ऑन आउटपुट पे डिपेंड होता है। कैसे? कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से। यहाँ पे एक फीडबैक एलिमेंट लगा रहता है, फीडबैक एलिमेंट, फीडबैक एलिमेंट लगा रहता है एंड फीडबैक एलिमेंट कुछ इस टाइप से लगा रहता है। तो जो एक्शन होता है, जैसे देखो यहाँ पे जो भी एक्शन आउटपुट में आएगा वो फीडबैक एलिमेंट फिर इनपुट को पास कर देगा, इनपुट को पास कर देगा, यहाँ पे फिर से ये फीडबैक लेगा, फिर इनपुट को पास करेगा। तो कंट्रोलर का जो एक्शन है वो डिपेंडेंट होता है ऑन आउटपुट। क्या करता है, आउटपुट पे डिपेंड करता है। ऐसे सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, ऐसे सिस्टम को हम क्लोज लूप control system बोलते हैं। क्या बोलते हैं, क्लोज लूप control system. इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है आपका एसी। एसी से समझेंगे क्यों, समझना। जैसे ही आपने एसी ऑन किया, आपका रूम टेम्परेचर था, रूम टेम्परेचर था मान लो 42 डिग्री सेंटीग्रेड, 42 डिग्री सेंटीग्रेड था एंड एसी में, एसी में आपने जो सेट टेम्परेचर किया रिमोट से, सेट टेम्परेचर वो है 20 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। तो आपने इनपुट दिया, एसी ऑन हो गया, आपको आउटपुट में हवा मिलने लगी। सपोज दैट आपको आउटपुट में 20 डिग्री सेंटीग्रेड शो हो रहा है, ठीक है, बट वो कुछ समय बाद 20 डिग्री सेंटीग्रेड होता है ना। मान लो अभी यहाँ पे आउटपुट में आपको 42 डिग्री सेंटीग्रेड ही भी मिला और आपका जो डिजायर्ड है वो क्या है, 20 डिग्री सेंटीग्रेड आपका डिजायर्ड आउटपुट है। आपकी इच्छा है कि आपके रूम का टेम्परेचर कितना हो, 20 डिग्री सेंटीग्रेड हो, ये आपका डिजायर्ड है। और आपका है कितना, 42 डिग्री सेंटीग्रेड। यहाँ पे मान के चलो पहली बार में आपको 40 डिग्री मिला, 40 डिग्री मिलते ही यहाँ पे फीडबैक एलिमेंट में आया, फीडबैक एलिमेंट ने इनपुट पे बोला कि अभी 40 है, 40 बोला तो इनपुट ने और पावर सप्लाई बढ़ाई, फिर यहाँ पे 40 की जगह 35 हुआ, 35 बोला फीडबैक एलिमेंट में, अभी भी है 35 है और हमें लाना कितना है, फोर ट्वेंटी लाना है। तो फिर उसने पावर और बढ़ाई, कंप्रेसर बढ़ा यहाँ पे, फिर अगेन 30 हुआ, 30 होते ही फीडबैक एलिमेंट में आएगा कि भैया 30 है और कम करो, फिर इनपुट अपनी पावर बढ़ाएगा। ऐसे ही यहाँ पे 25 डिग्री आया होगा, फिर यहाँ पे फीडबैक में आएगा, फिर जब 20 आ जाएगा तो यहाँ पे फीडबैक एलिमेंट बोल देगा ओके, इनपुट और फीडबैक एलिमेंट में कंपैरिजन जो हो रहा हो बोल देगा कंट्रोल एक्शन को ओके, सेट हो गया टेम्परेचर और हमें अपना डिजायर्ड आउटपुट मिलने लगा, डिजायर्ड आउटपुट हमें मिलने लगा। ऐसे सिस्टम को हम क्लोज लूप control system बोलेंगे। क्या बोलेंगे? क्लोज लूप control system बोलेंगे। डिजायर्ड आउटपुट मिल रहा है, कंट्रोल्ड एक्शन में मिल रहा है, ऐसे को हम क्या बोलेंगे? हम लोग ऐसे सिस्टम को बोलेंगे क्लोज लूप control system. तो इसके एडवांटेज क्या है? एडवांटेज पे आ जाते हैं। एडवांटेज आप नोट करेंगे, इससे आपको एक नंबर का क्वेश्चन आ सकता है। एडवांटेज में क्या है? एडवांटेज है एक्यूरेट एंड रिलायबल। क्या देता है? Accurate and reliable. सेकंड क्या होता है, और भी जो होंगे मैं बताऊंगा। सेकंड होता है reduced effect of parameter action, reduce effect of parameter action. अभी ये जो टर्म है जो नहीं समझ में आ रहा है पैरामीटर एक्शन, ये सब समझ में आएगा, अभी बस आपको इतना याद कर लेना है। और ये थर्ड है bandwidth, bandwidth of the system can be increased, bandwidth of system increase हो जाती विथ नेगेटिव फीडबैक से, नेगेटिव फीडबैक से बैंडविड्थ सिस्टम की इंक्रीज हो जाती है, ये भी अभी बताऊंगा। एंड डिसएडवांटेज क्या है? डिसएडवांटेज बस इतना है कि ये थोड़ा कॉस्टली होता है। क्या होता है? कॉस्टली होता है एंड अनस्टेबल भी हो सकता है, अनस्टेबल भी होता है क्लोज लूप सिस्टम, ठीक है। एंड थर्ड, थर्ड, थर्ड है gain of system, gain of system reduce किया जा सकता है with negative, with negative feedback. तो जब मैं फीडबैक सिस्टम पढ़ाऊंगा तो मैं ये जो बैंडविड्थ है और ये गेन है ये दोनों टर्म समझाऊंगा। तो अब हम आ जाते हैं open loop and close loop पे, जो हमारा डिफरेंस है, जो भी कंपैरिजन है वो यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं, फिर इस लेक्चर को करेंगे एंड। तो ओपन लूप सिस्टम एंड यहाँ पे लिख लेते हैं close loop system, close loop system. तो open loop and close loop में मेनली क्या क्या कंपैरिजन है। ओपन लूप में क्या होता है, ओपन लूप सिस्टम एक्यूरेट होते हैं, ये मोर एक्यूरेट होते हैं। क्या होते हैं, मोर एक्यूरेट होते हैं, क्योंकि इसमें फीडबैक एलिमेंट होता है, no feedback present. Close loop में क्या होता है, फीडबैक प्रेजेंट रहता है, ठीक। थर्ड जो है स्टेबल होते हैं ओपन लूप सिस्टम। इसमें क्या होता है, स्टेबिलिटी जनरली नहीं होती, स्टेबिलिटी डिपेंड करती है, stability depends on components, components पे डिपेंड करती है, ठीक है। तो ये हो गए हमारे open loop system and close loop system. अब फिर कुछ लोगों को कंफ्यूजन होता है कि क्या है फीडबैक से स्टेबिलिटी इम्प्रूव होती है, तो feedback is not used for improving stability, ठीक है। अब भी जो भी थोड़ा सा डाउट है आपको वो सब बताया जाएगा। नेक्स्ट लेक्चर का आप लोग वेट करिए। तो control system में आज हम लोग इतना ही डिस्कस करेंगे। और ये जो चीज़ थी, एक चीज़ और बताना चाहूँगा मैं आपको, ये जो चीज़ थी क्लोज लूप control system में, यहाँ पे एक एलिमेंट का नाम बताना भूल गया। ये जो लगा रहता है इसको मोस्टली हम लोग कंपैरेटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कंपैरेटर बोलते हैं। ये क्या कर रहा था, फीडबैक एलिमेंट और इनपुट के बीच क्या कर रहा था, कंपैरिजन कर रहा था, फिर हमारे कंट्रोल एक्शन को इनपुट दे रहा था। मेन इनपुट तो ये था, तो कंट्रोल एक्शन को इनपुट दे रहा था, और यहाँ पे मिलती है एक एरर, इसको बोलते हैं ई। तो ये था मेनली control system का पार्ट। अगर control system में आप और वीडियोस चाहते हैं देन कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मोस्ट ऑफ स्टूडेंट अगर कमेंट नहीं करते, कमेंट बॉक्स में बताएं, कमेंट बॉक्स में बताएं मुझे eight four one seven nine double six one four three पर नोट्स एंड अदर चीज़ों के लिए व्हाट्सअप करें। मैं आपकी जो भी पॉसिबल होगा एज सून एज पॉसिबल जो मेरे से हेल्प होगी मैं करूंगा। तो thanks for watching my lecture PKR TECH CLASSES। Again आप लोग डाउट कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thanks for watching.